शम्षुल इसलाम साहब से सबसे पहले समझने की दृष्टी से क्योंकि ये नागरिक की बात है ये हमारे और आपके उसकी बात है हम लोग बहुत से टेडिशन होते हैं बहुत से हर घर के अलग-अलग चीजे हैं हर घर के टेडिशन से भारत देश में यूनिफॉर्म सिविल क वोट को बतलब एक कानून से सबको हांखने का क्या दुरॉत है ये तो बहुत मुश्किल हो जाएगी तो इसकी एहमियत क्या है कि कुछ लोगों करा मानना इसके इहमियत केवल चुनाव है चुनाव से पहले एक गभाय दिखाके या इसकी आर में वोट का काम है लेकिन क्या इससे सही में हमारे और आप के जन जीवन पर कोई असर पड़ेगा ज़रा शमसुल इसलाम साहब से इस से शुरू करते हैं और फिर मेरे साथ विपलव भी हैं जो हाई कोट के लॉयर है हितिर गुपता साहब है इन से लिगैलिटी इसकी समझेंगे शमसुल साहब हम और आप का ऐस इसे शमसुल साहब और आप और आप यहां जाती हृँ जहां ऐसे हिंदू रहते हो जो पयास खाने पर ठर्न का तंबू बिर जाएगा और ऐसे हिंदू भी रहते हो जो मीट के बिना और पूजा नहीं हो सकती मीट खायग ना और इसी तरह से मुसलमाणों में मुसलमाणों में जितने अंतर जितने भाशाई जितने कर्चरल अंतर हैं हिसाईयों के अंदर जैनियों के अंदर बुदिस्ट के बीच में वह पर एक बड़ी घलती यह है कि आप उनीफॉर्मिनकी की बात करते स्कूर की कि तो hanging form हो सकती है हाला कि आजकल एक कुछ यूनिफॉर्म करने पर भी आपका स्कूल ढाया जा सकता है और गिराया जा सकते हैं अगर आपने अगर आपने एक तरह की उनिफॉर्म पहना दी तो तो वह वह एक चीज है तो एक बहुत गलत एक जो सोच है वह यह कि जो अलग-अलग धर्म हैं की तरह के सोचल डिलेशन्स हैं एक ही तरह कि उनके शादी शादी बिहार और जो जो आप कहते हैं विरासत के जो कानून है वह एक ही तरह क्या है यह बहुत बड़ी यानि इसको बेवकुफ ही कहा जाएगा इसको मानना दूसरी बात यह है कि अंग्रेज भी इस चक्र में फ रखा कि अभी तो जो जिसमें सब एक थे सब को एक ही लाठी से हांका जाना था उसमें भी अंतर हो गया है और आप ये एक महान हमारे राजपूत जो बड़े नेता हैं और मेंबर पार्लेमिंट हैं वो किस तरह से बचाए जा रहे हैं उसके अलावा आप गाएं के नाम पर लोगों को मार दें तो आपकर कोई मुकदमा नहीं चल सकता है आपकी गिरफतारी भी नहीं होगी इसको भी हम लगातार दिए रहे हैं आप दलीतों को मार दें दलीत औरत के साथ रेप कर लें तो कोई जरूरी नहीं कि आपकर आपकर मुकदमा चलेगा ये आपको सजा होग तो यह चीज एक बहुत बहुत गंभीर एक मसला है एक सबसे इंपॉर्टन बात यह है इसमें कि हम यह किसी लिए चाहते हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड हम जो लिंग की जो जेंडर इक्वैलिटी उसके लिए चाहते हैं यह हम पहचान है हमारी इंटिटी पॉलिटिकस है उस इसमें किसी एक पहचान की दादागीरी इस्ताबीद करने के लिए चाहते हैं देखिए मैं यहां इतने विद्वान बैटे हैं कानून विशेशक्गे भी बैठे हैं वो जाकर बात करेंगे लेकिन मैं जरा सा चूह देता हूं कि समीधान सभा में जब इस पर बात हो रही थ थी तो रेनुका रे जो कॉंस्ट्रेट असंब्ली की मिंबर थी उन्होंने बहुत गंबीर सवाल उठाया था कि आप यूनिफॉर्म सिविल कोड का जो है जो जेंडर इक्वैलिटी को लेकर है जो जिसका आधार जेंडर इक्वैलिटी हो नहीं चाहिए उसको आप फंडमे लेकिन जो नित्र था उसने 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 पिल्कुल इससे डरता था और यह कहता था कि नहीं नहीं यह करना बड़ा खतानाग हो जाएगा इससे हम लोग हम लोग के आपस में टूटन हो जाएगी अच्छा यह मैं बात कर रहा हूं जो लोग सुटनतर संगराम कांदोलन लड मैं मैं चाहूंगा कि इस पर थोड़ा साम समय निकाले वह सब्सक्राइब के चार दिन के बाद आरेश का जो मुख पतर है और एक एडिटोरिया लिखता है मनुस्वृति को चाहने वाले वह यूनिफॉर्म सिविल को चाहते हैं तो इसका मतब यह कि यूनिफॉर्म सिविल जाए मुसल्मानों को सीधा गया जाए और जहां तक मुसल्मान धर्म के ठेकेदार होता सवाल है वो जिस ने जिस धर्में चौदा सो साल पहले उनको बराबरी दे दी थी उनको वो चार शादी ट्रिबल तलाप और इस सब में लाकर वो यह सोचते हैं कि उन्होंने शरीयत क कुरान बना दिया यह कुरान और शरीयत में कोई अंतर नहीं है घंदुत वादियों के लिए तो मनुस्मृति ही सब कुछ है लेकिन एक ऐसा धर्म जिसमें बराबरी की बात थी 14 सुल साल पहले और अगर और अगर अगर निकलना भी था तो और अगर निकलना भी था तो और बशात कहा जलग और मर्द कहा जलग होता तो आप यह समझे कि क्या हो रहा है धर्मों के नाम पर बुनियादी सवाल अनन भाई आज हमने तै करना वी यह है कि कोई भी उनिफॉर्म से जिल सुल कोट आप काले रंग क्ला लाल लंग का नीले रंग का गदे की शकल का सुझर क की शकल का हिरन की शकल का किसी का भी ले आई है क्या वो और तों को शादी के बारे में और उनको संपत्ति के बारे में बराबरी का अधिकार देगा आखरी बात आखरी बात मैं चेह रहा हूं जीना साहब जब दुबारा politics में आते हैं Muslim League के नेता बन कर और जब राजनीती से जाते हैं हमको पता है जब राजनीती में आते तो सबसे पहला सबसे पहला भाशन वो Central Assembly में किस चीज़ के हिमायत में देते हैं यह मैं बता कर अपनी बात खतम करूँगा वो पंजाब के अंदर एक चानून बनाया जा रह यह उसके विरोध में खड़े होते हैं यह उसके विरोध में खड़े होते हैं और यह कहते हैं कि इससे इसलाम का तंबू गिर जाएगा इससे यानि पंजाब के जमीदारों पर एक हंग कुछ लगाने का उनको यह कहकर कि उनकी जो बच्चियां हैं उनको जमीदाराना में ह भाग इसन हरो भंगी, जी.